Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा खस्ता और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता। इस नाश्ते को आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो समोसे पेटीज खाना भी भूल जाएंगे। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होता है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो आटा लगाने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे एक कप जितना गेहूं का आटा। इसे हमने अच्छे से छान लिया है। तो आटे को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद इस आटे में हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन का जो टेस्ट है वो इस नाश्ते में बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, तो इसे ज़रूर डालिएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना मेल्टेड घी। इससे हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही लंबे समय तक क्रंची बना रहेगा। तो इसे डालकर हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर घी नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पर कोई भी cooking ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको इसमें सरसों का तेल बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो अब हम इसमें धीरे धीरे करके पानी ऐड करेंगे और इसका हम एक टाइट सा डो लगाएंगे। ध्यान रखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पानी इसमें एक साथ ऐड नहीं करना है, वरना हमारा जो आटा है वो सॉफ्ट हो जाएगा। तो बस थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इस आटे को हम अच्छे से टाइटली बाइंड कर लेंगे। तो इस आटे को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से नीट कर लेंगे और नीट करने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि हमारा जो आटा है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक कि अपनी हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते के लिए हम स्टफिंग तैयार करेंगे, जिसके लिए हम एक कढ़ाई में डालेंगे दो छोटे चम्मच के करीब तेल और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। तो जीरे को हम अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक और मिर्ची का पेस्ट। इसे डालकर हम इसे अच्छे से भूनेंगे। जैसे ही हमारी जो पेस्ट है वो अच्छे से कुक हो जाएगी तब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी वेजीज। तो सब्जियों में हम इसमें ऐड करेंगे सबसे पहले पत्ता गोभी। तो यहाँ पर हमने पत्ता गोभी को इस तरह से बारीकली चॉप कर लिया था। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कद्दूकस की हुई गाजर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितनी मटर। तो मटर यहाँ पर हमने फ्रेश इस्तेमाल की है, फ्रोज़न वाली इस्तेमाल नहीं की है क्योंकि सीज़न में है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ टमाटर। तो सब्जियां आपको जो भी पसंद हो वो सारी सब्जियां आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो सारी सब्जियों को डालकर हम इसे अच्छे से भून लेंगे। एक मिनट के लिए हम इसे अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद हम इसे कवर कर देंगे ताकि हमारी जो सब्जियां हैं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएँ। इसके अंदर आपको नमक वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, इसे इसी तरह से पकाना है। एक मिनट के बाद हम अपनी सब्जियों को फिर से चेक करेंगे। तो यहाँ पर हमारी सब्जियाँ काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दो उबले हुए आलू। तो इस तरह से हमने इसे हाथों से ही मैश कर लिया था। आप चाहें तो इसे कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया।
तो अब धनिया और आलू डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसे एक मिनट के लिए भूनना है ताकि आलू के अंदर और सब्जियों के अंदर जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए और हमारी सारी सब्जियाँ अच्छे से कुक हो जाएँ। तो देखिए इस तरह से सारी चीज़ें हमारी जब अच्छे से कुक हो जाएंगी तब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना धनिया पाउडर। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर, इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च आधा छोटा चम्मच के करीब। साथ कलर के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी। तो ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको हल्दी का कलर पसंद है तो आप डालें, वरना आप इसे हल्दी के बिना भी बना सकते हैं। तो अब एक चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे सबसे लास्ट में अमचूर पाउडर। तो यहाँ पर अमचूर पाउडर टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हमारे टमाटर में ऑलरेडी थोड़ा सा खट्टापन होता है। लेकिन अगर आपका टमाटर मीठे हैं तो आप थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल देंगे तो इससे हमारी जो स्टफिंग है वो बहुत ज़्यादा चटपटी बनेगी। तो बस सारे मसालों को डालकर हम इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे और जब तक हमारे आलू के इस मिक्सचर का मॉइस्चर बहुत ही अच्छे से ख़त्म नहीं हो जाता, एकदम ड्राई नहीं हो जाती सब्जी, तब तक हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर हमारी जो सब्ज़ी है वो काफ़ी अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक कि हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक कि अपने हम आटे को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आटा हमारा काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, काफ़ी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसके हम चार मीडियम साइज़ के पेड़े निकालेंगे और अपने सारे पेड़े को हम अच्छे से हाथों से स्मूथ कर लेंगे। तो अब हम एक पेड़ा ले लेंगे और इसे हम बेलना स्टार्ट करेंगे। तो बेलने से पहले हम अपने पेड़े में थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे ताकि इसे बेलने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हो। तो अब इसे हम फटाफट से बेलेंगे, जैसे हम नॉर्मल रोटी बेलते हैं सेम उसी तरह से आपको इसे बेलना है। तो जहाँ पर भी आपको लगे कि इसे बेलने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसे अच्छे से बेलिएगा। एक समान रोटी आपको बेलनी है, कहीं से मोटी और कहीं से पतली नहीं होनी चाहिए। तो देखिए इस तरह से आपको इसकी रोटी बनाकर तैयार कर लेनी है। तो अपने सारे पेड़े की हम इसी तरह से रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड हमने अपने चारों रोटियों को बेल लिया है, तो इसे अब हम साइड में रख देंगे और अब अपने नाश्ते के लिए हम तैयार करेंगे साटा, जिससे हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा लेयरी और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। इसके लिए हम एक बोल ले लेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच के करीब मैदा और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल। आप चाहें तो यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने cooking ऑयल का इस्तेमाल किया, इससे भी हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है और बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं होता है। तो देखिए कुछ इस तरह का क्रीमी पेस्ट आपको बनाकर तैयार कर लेना है। तो दोनों ही चीज़ों को आपको मिक्स करके इस तरह का पेस्ट तैयार करना है। तो अब हमने जो अपनी रोटियों को बेल के रखा था उसमें से एक रोटी को हम ले लेंगे और अपने तैयार किए हुए साटे को हम इस तरह से रोटी के चारों तरफ अच्छे से फैलाते हुए लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे हाथों से लगा रहे हैं, आप चाहें तो ब्रश की हेल्प से भी इसे लगा सकते हैं ताकि आपके हाथ बिल्कुल भी मैसी ना हो। इसके बाद हमने जो दूसरी रोटी बेली है उसके ऊपर हम इसे सेट कर देंगे और सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे जब तक कि हमारी जो लास्ट रोटी अच्छे से इसमें सेट नहीं हो जाती। तो देखिए इस तरह से आपको इस स्टेप को फॉलो करते जाना है।
तो चारों रोटियों को हमने अच्छे से इसमें जॉइंट कर लिया है। तो अब इसे हम बहुत ही हल्के हाथों से इस तरह से बेल लेंगे ताकि इसकी जो सरफेस है वो इवन हो जाए। तो देखिए इस तरह से बेलने के बाद अब इसे हम कट करेंगे। तो सबसे पहले हम रोटी के सारे साइड्स को निकाल लेंगे इस तरह से। इसके बाद इस तरह से हम इसे स्क्वायर शेप में कट करेंगे। तो यहाँ पर इसके चार स्क्वायर बनकर रेडी हो जाएंगे। तो अब अपने एक पार्ट को हम ले लेंगे और इसे हम हल्का सा बेल लेंगे इस तरह से। देखिए बहुत ही पतला सा आपको इसे बेल लेना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होगा ये नाश्ता। इस तरह से बेलने के बाद अब हम इस पर थोड़ा सा पानी लगाएंगे ताकि हमारा जब नाश्ता फ्राई करें तो बिल्कुल भी खुले नहीं कहीं से। तो पानी अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पानी लगाने के बाद अब हमने जो अपनी स्टफिंग तैयार की थी उसे हम एक बड़ा चम्मच के करीब स्टफिंग को इस तरह से इसके सेंटर में रख देंगे और सबसे पहले हम इसकी एक लेयर को निकाल लेंगे इस तरह से और इसकी आमने सामने वाली लेयर को हम इस तरह से एक के ऊपर एक जोड़ देंगे। इस तरह से देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा simple है। इससे हमारा जो नाश्ता है वो बिल्कुल भी फ्राई करते समय खुलेगा नहीं। तो ये प्रोसेस ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद इस तरह से हम फिर से इसे फोल्ड करेंगे। तो देखिए बहुत ही आसानी से हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। तो इसी तरह से आपको सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लेना है। साइड को आपको बहुत ही अच्छे से सील करना है क्योंकि यहाँ से हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ज़्यादा खुलता है फ्राई करते समय। तो इसे आपको अच्छे से सील कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से अपने बाकी बचे नाश्ते को भी हम बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर लिया है। तो अब इन्हें हम फटाफट से फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो बिल्कुल मीडियम गर्म तेल में हम अपने नाश्ते को एक एक करके डाल देंगे। तो गैस की फ्लेम आपको मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें फ्राई करना है। जैसे जैसे ये कुक होती जाएंगी ये खुद ब खुद हल्की होकर ऊपर आती जाएंगी। तो देखिए जिस तरह से आप देख सकते हैं कि तेल के जो बबल्स हैं वो अब ज़्यादा होने लगे हैं। तो जैसे जैसे ये कुक होती जाएगी आप देखेंगे इसमें बहुत ही अच्छे से लेयर खुलने लगेगी। तो जब इसकी लेयर खुलने लगेगी तब हम इसे पलट देंगे और पलट करके हम दूसरी साइड भी इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक पकाएंगे। तो बहुत ही कम समय में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है क्योंकि हम इसे बहुत ही अच्छे से सील करते हैं। तो बस दो से तीन मिनट लगेंगे इस नाश्ते को फ्राई होते हुए और आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। तो अब इसे हम फटाफट से तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। फ्रेंड्स बनकर तैयार हो चुका है हमारा ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। आप देख सकते हैं ऊपर से जितना क्रिस्पी है अंदर से उतना ही ज़्यादा लेरी है। और आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो समोसे कचौड़ी खाना भी भूल जाएंगे। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है, तो ज़रूर से बनाइएगा। आप इसे किसी भी चटनी या फिर चाय के साथ ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको हमारी आज की ये चटपटी सी रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.